Hello students, welcome to you all in your English class. Today we are going to discuss about worksheet. Worksheet number five है बेटा ये, ठीक है? class eighth स्टूडेंट के लिए है और इंग्लिश की वर्कशीट है अक्टूबर फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी की वर्कशीट है, ठीक है? यहाँ पे स्टूडेंट अपना नेम लिखेंगे और यहाँ अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे, ठीक है? ये पार्ट टू है बेटा, part two of lesson two tsunami, ठीक है? आपकी बुक में लेसन टू है सुनामी, उसमें से लिया गया है, ठीक है? ए नंबर पे समझे, given below are some pictures of safety drills. Safety drills conducted in your school. आपके स्कूल में देखो कंडक्टेड किया जाती थी ना कभी फायर से रिलेटेड फायर ड्रिल करवा दी जाती, फायर सेफ्टी कैसे होती है, अर्थक्वेक आ जाए तो कैसे बचना है, तो आपसे मॉक ड्रिल कर, करवाई जाती थी ना, उसी बेस पे ये। Do you recall any training for safety rules? क्या आपको दोबारा से याद है, कुछ याद कर सकते हो आप सेफ्टी रूल्स, मतलब फायर सेफ्टी के बारे में और अर्थक्वेक सेफ्टी, यानी अर्थक्वेक आ जाए, भूकंप आ जाए तो आपने कैसे सेफ्टी करनी है अपनी, और फायर लग जाए, आग लग जाए तो आपने कैसे सेफ्टी करनी है, ठीक है। हेल्ड इन योर स्कूल, जो आपके स्कूल में करवाई जाती थी। राइट यस और no in the box below each picture. प्रत्येक पिक्चर के नीचे आपने क्या लिखना है, यस और नो। देखो आपको क्यू में नीचे आना है, लाइन में नीचे आना है, ये करवाई थी ना, आपको यस लिख देना है। बेंच के नीचे कैसे वन टू थ्री करके छिपना है, तो वो भी सिखाया गया था, यस। ये भी आपको सिखाया गया था, यस। और आग को कैसे बुझाया जाता है तो ये भी आपको सिखाया गया था, तो सभी यस, ठीक है, सभी आपको सिखाई गई हैं, स्कूल में करवाई गई हैं। अब देखो यहाँ पे here is another story of Thailand. अब जो हमने पार्ट वन में स्टोरी की है, वो पार्ट वन में स्टोरी हमने अंडमान एंड निकोबार की की है, जो स्टोरीज आपने पढ़ी हैं। अब ये स्टोरी है थाईलैंड की, ठीक है। थाईलैंड में किसकी, टेली स्मिथ। टेली स्मिथ कौन है, एक ब्रिटिश स्कूल गर्ल है। Was able to save many lives, जिन्होंने काफ़ी जनों की जान बचाई, काफ़ी लोगों की जान बचाई। When tsunami struck in Phuket beach in Thailand. जब थाईलैंड में पुकेट बीच पे अर्थक्वेक आया, सुनामी आई, तो उन्होंने काफ़ी लोगों की जान बचाई। तो लेट्स रीड नाउ. अब हम कैसे पढ़, हाउ मतलब कैसे उसने जा, जान बचाई, वो हम लेसन में अभी पढ़ेंगे इसमें पैराग्राफ में। टेली स्मिथ, टेली स्मिथ कौन है, टेन ईयर्स स्कूल गर्ल है, ठीक है, स्कूल में जाने वाली लड़की है, टेन दस साल की। Her seven year old sister, उसकी सात साल की छोटी बहन है। देयर पेरेंट्स, उसके पेरेंट्स कौन है, पैनी उसकी मदर और कोलिन स्मिथ उसके father. Were celebrating Christmas At a beach resort in southern Thailand. Southern Thailand में वो क्या करने आए थे? क्रिसमस सेलिब्रेट करने आए थे, ठीक है। भूकंप कब आया था? It was छब्बीस दिसंबर 2004 और वो 25 दिसंबर को क्या होता है? क्रिसमस डे होता है। तो पैनी स्मिथ और कोली स्मिथ और अपनी दोनों बेटों, बेटियों के साथ कौन? सेवन साल की एक सिस्टर और एक कौन है? टेली स्मिथ, ये दस साल की लड़की है। वो कहाँ पे आए हैं क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए? साउथर्न थाईलैंड पे आए हैं, एक रिसोर्ट में ठहरे हुए हैं, ठीक है। Deadly tsunami waves were already on their way. Tsunami waves पहले से ही उनके रास्ते में थी, ठीक है। The water was swelling, water धीरे धीरे बढ़ रहा था, कैप्ट कमिंग इन आ, आ रहा था। पैनी स्मिथ, पैनी स्मिथ कौन है? टेली स्मिथ की मदर। रिकमेंडेड, रिमेंबर्ड, उसको वो याद आ रहा है, उसको याद करते हुए वो क्या कह रही है कि the bee the beach was getting smaller and smaller, कि जो बीच था वो किनारा था वो छोटा छोटा होता जा रहा था। I didn't know, मैं नहीं जानती थी what was happen happening, कि क्या हो रहा है। But Telly Smith sensed that something was wrong, लेकिन टेली स्मिथ ने ये महसूस कर लिया था कि कुछ गलत होने वाला था, ठीक है। Her mind kept going back to geography lesson, उसका दिमाग बार बार ज्योग्राफी लेसन पे जा रहा था, ठीक है, भूगोल के वो लेसन पे जा रहा था। She had taken in England, जो उसने इंग्लैंड में लिया था लेक्चर का, just two week before he she flew out to Thailand with her family. उसके फैमिली के साथ आने से पहले, यानी फ़्लाइट में आने से दो सप्ताह पहले उसने अपनी क्लास में, इंग्लिश की क्लास में क्या सीखा था, सॉरी इंग्लैंड में ज्योग्राफी लेसन, ज्योग्राफी लेसन सीखा था। वो उसके बार बार उसके दिमाग में आ रहा था। किसके दिमाग में? टेली स्मिथ के, ठीक है। Telly saw the sea slow slowly rise, Telly ने देखा कि सी है, समुद्र है, वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। स्टार्ट टू फोम, और झाग बना रहा है, बबल्स बुलबुले बना रहा है, फोम टू व्हील पूल, ठीक है ना, व्हील पूल हो रहा है उसमें, पहिए से मतलब गोल गोल व्हील पूल हो रहा है, ठीक है। Her geography teacher had shown her class the video, उसकी ज्योग्राफी टीचर ने उनको क्लास में वीडियो दिखाई थी। एंड टोल्ड दैम, और उनको बताया था that tsunami can be caused by, tsunami आ सकती है किसके द्वारा? अर्थक्वेक के द्वारा, भूकंप के द्वारा, वोल्केनो के द्वारा या लैंडस्लाइड के द्वारा, मतलब इनमें से किसी के द्वारा भी हम सुनामी आ सकती है, ठीक है। Telly started to scream at her family to get off the beach. अब टेली चिल्लाना शुरू कर देती है अपनी फैमिली को कि ये किनारा छोड़ दो, ये बीच छोड़ दो।
ठीक है। She talk about an earthquake, वो uh, वो अर्थक्वेक के बारे में बात करना शुरू कर देती है अंडर सी। वो कहती है कि समुद्र के नीचे अर्थक्वेक है, भूकंप है। सेड हर मदर पैनी, वो अपनी मदर पैनी को बताती है कि पृथ्वी, जो सी है समुद्र के नीचे अर्थक्वेक है। I don't know what a tsunami was. अब उसकी मदर बोल रही है कि मैं नहीं जानती थी कि सुनामी क्या था, क्या होता है, नहीं मैं नहीं जानती थी। But seeing my daughter so frightened, लेकिन मेरी डॉटर को, मेरी बेटी को इतना फ्राइटेंड यानी इतना डरा हुआ देखकर, I thought, मैंने, मैं समझ गई थी something serious must be going on, कि कुछ गंभीर ज़रूर होने वाला है, ठीक है। टेली स्मिथ्स पेरेंट्स, टेली के जो टेली के पेरेंट्स थे, टुक हर, उसको ले गए कहाँ पे, हर सिस्टर, उसकी सिस्टर को अवे फ्रॉम the beach, किनारे से टू the hotel, hotel में ले गए, ठीक है। A number of other tourist, दूसरे भी जो टूरिस्ट थे, also left the beach with them, उनके साथ ही उन्होंने भी वो बीच, वो किनारा छोड़ दिया, ठीक है। Then it was as if the entire sea had come out after them, और तब उस थोड़ी देर बाद क्या लगा, ऐसा लगा कि पूरा का पूरा, एंटायर होता है पूरा, कि पूरा समुंदर ही उनके पीछे दौड़ पड़ा हो, आ गया हो। I was screamed, मैं चिल्लाई, रन, दौड़ो। The family took, family took the refuge in the third floor of the hotel, hotel के तीसरे फ्लोर पे सभी ने शरण ली। If they had stayed on the beach, अगर वो किनारे पे ही खड़े रहते, they would not have alive, कि वो जीवित नहीं रहते अगर वो किनारे पर ही खड़े रहते सभी। The Smith later met other tourist, Smith दूसरे टूरिस्ट से बाद में मिलती हैं, who had lost entire family, जिन्होंने पूरी फैमिली ही खो दी थी उसमें, क्योंकि वो सी वेव्स आई और समुंदर में बहा के ले गई सभी पूरी फैमिली को। Thank to tally, वो टैली का धन्यवाद कर रहे थे, एंड हर ज्योग्राफी लेसन, और उसके ज्योग्राफी के लेसन का भी। They had been for forewarned, जिसने उसको पहले से ही फोरवार्न मतलब पहले से ही चेतावनी दे दी थी कि ऐसे ऐसे सुनामी आती हैं, ठीक है। Telly went back to her school in England, Telly अपने इंग्लैंड के स्कूल में वापस जाती है, एंड टोल्ड हर क्लासमेट्स, अपने क्लासमेट्स को बताती हैं हर टेरिफाइंग टेल, टेल यानी कहानी, अपनी जो भयंकर कहानी है, टेरिफाइंग यानी डरावनी कहानी है, वो सभी अपनी क्लासमेट को बताती हैं। अब आपने क्वेश्चन आंसर करने हैं, ठीक है। Now answer the following question by choosing correct option, correct option करना है। Why did Telly Smith, sorry Telly's family come to Thailand, Thailand क्यों आई थी? To celebrate Christmas, Christmas celebrate करने, या to celebrate her sister's birthday.
उसकी सिस्टर का बर्थडे नहीं, वो टू सेलिब्रेट क्रिसमस, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखें, where did the Smith family and other on the beach go to escape from tsunami. अब सुनामी से बचने के लिए स्मिथ और दूसरे किनारे को छोड़कर, एस्केप होता बच के निकलना, थाउजेंड सुनामी से बच के निकलने के लिए वो कहाँ गई, वेयर कहाँ गई? To the third floor of the hotel, hotel के थर्ड फ्लोर पर या नियर बाई हाउस, नज़दीक के किसी घर में। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट है, to to the third floor of the hotel, ठीक है। Telly saved many lives because she remembered her geography lesson. Tally ने काफ़ी लोगों की जीवन बचा दिया क्योंकि उसको अपना ज्योग्राफी लेसन याद था। देखो आप भी अगर कोई अपना लेसन जो भी टीचर पढ़ाते हो, आपके किसी न किसी वे पे, किसी न किसी लाइफ में कहीं न कहीं ज़रूर काम आती हैं ये चीज़ें, तो आप सभी बच्चे ध्यान से समझा करो आप भी, ठीक है। Fill in the blank with what she learned in geography class. उसने ज्योग्राफी क्लास में क्या सीखा आपने फिलअप में भरना है, ठीक है। Tsunami can caused by, tsunami आ सकती है, सुनामी किससे आ सकती है? अर्थक्वेक से आ सकती है, वोल्केनो से आ सकती है, लैंडस्लाइड से आ सकती है। तो आप कहाँ से लिखोगे आंसर? यहाँ से देखो, caused by earthquake, volcano, landslide, ठीक है, ये आपका आंसर है फर्स्ट का, ठीक है। अब सेकंड देखें, सेकंड क्या है? The beach was getting, beach हो रहा था, किनारा हो रहा था, क्या हो रहा था? स्मॉलर स्मॉलर होता ना, छोटा छोटा। तो आप कैसे लिखोगे? The beach was getting smaller and smaller, ठीक है, ये आपका दूसरा क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, स्मॉलर एंड स्मॉलर, ठीक है। आपका जो थर्ड फिलअप है उसमें है Telly saw the sea slowly. Tally ने देखा कि इस, जो सी है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, राइज हो रहा है, ठीक है, और फिर क्या हो रहा है, स्टार्ट टू फोम, फोम बना रहा है, बबल्स बना रहा है एंड फोम व्हीलपूल। तो ये आपका आंसर कहाँ पे है, ये रहा, ठीक है। Telly saw the sea rise and start to form bubble and form whirlpool, ये आपका थर्ड आंसर है, ठीक है। तो आपको सभी को बेटा वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, ठीक है। अगर कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, और वीडियो को लाइक करें, और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें बेटा। Thank you.